नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत आपका anaadi tv पर। मैं हूं आपके साथ पारुल। उत्तर प्रदेश की आठ सीटों पर वोटिंग पर चल रही है, मतदान जारी है और तमाम राज्यों की अलग अलग सीटों पर इलेक्शन हो रहे हैं, यानी वोटिंग की जा रही है और तमाम जगहों पर हमारे सहयोगी मौजूद हैं जो हर खबर आपको दे रहे हैं, यानी हर खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। और इसी बीच मत प्रतिशत जानना जरूरी हो जाता है क्योंकि घड़ी में बज गए हैं दो और एक बजे तक का मत प्रतिशत अब तक सामने आ चुका है। तो चलिए लिए चलते हैं मेरे सहयोगी के पास आपको और वहां पर हम जानेंगे कि अब तक का वोट परसेंट क्या कुछ आ चुका है। देखिए, उत्तर प्रदेश से अब तक जो अपडेट सामने आ रहे थे उसके मुताबिक जो वोट परसेंट अब इंक्रीज हुआ है, जैसे कि हमने आपको शुरुआती दौर में भी कहा था, जो वोट परसेंट है उसमें थोड़ी सी बढ़ोतरी देखी गई है और उत्तर प्रदेश में अब तक का जो वोट परसेंट है वो पैंतीस है। और इसकी डिटेल जानकारी के लिए अस्मिता की तरफ हम चलेंगे जो स्टूडियो से हमारे साथ जुड़ी हुई है और बताएंगे हर सीट पर अब तक वोट परसेंट क्या कुछ आ चुका है। और ये जानना जरूरी है ताकि ये पता चल सके कि हम शाम तक का भी आंकलन कर सकें कि क्या कुछ वोट परसेंट अब तक जाएगा। ओवर टू you अस्मिता, क्या बता रही हैं?
बिल्कुल पारुल, जिस तरह से हम देख रहे हैं प्रथम चरण में जिस तरह से वोट प्रतिशत रहा, बाकी उसके बाद से निर्वाचन आयोग ने बहुत कोशिश की कि लोगों में जागरूकता ज्यादा हो और वोट परसेंटेज बढ़े। एक बजे तक का वोटिंग परसेंटेज उत्तर प्रदेश की आठ सीटों का हमारे पास आ गया है और उसकी जानकारी ले लेते हैं। सबसे पहले अगर हम पूरे उत्तर प्रदेश की बात करें तो अभी पैंतीस दशमलव सात तीन प्रतिशत जो है अभी तक का मतदान हुआ है, जो कि अच्छा नंबर है एक बजे तक का। अब सीटों की बात कर लेते हैं तो सबसे पहली सीट जहां पर वोटिंग परसेंटेज की जानकारी हम आपको दे रहे हैं वो है अलीगढ़ सीट। अलीगढ़ में भी अभी तक अच्छा मतदान हुआ है, एक बजे तक पैंतीस दशमलव पांच पांच प्रतिशत मतदान यहां पर अलीगढ़ में हुआ है। नेक्स्ट सीट की बात कर लेंगे, अगली सीट की बात कर लेंगे तो अगली सीट जहां की हम बात कर रहे हैं अमरोहा की, चालीस पॉइंट छह सात परसेंट मतदान हुआ है, जो कि अपने आप में एक अच्छा नंबर है। एक बजे तक लगभग चालीस प्रतिशत मतदान होना अमरोहा अमरोहा की जनता में काफी ज्यादा उत्साह देखा जा रहा है। अगली सीट की बात कर लेते हैं जो कि उत्तर प्रदेश से ही है, बागपत सीट। यहां पर अभी तक चौंतीस दशमलव एक सात प्रतिशत मतदान हुआ है। उम्मीद यह है कि शाम छह बजे तक यहां पर भी मत, मतदान का प्रतिशत बढ़े और लोगों का भी जो है जमावड़ा जारी है, लोग लगातार जो है अपने मताधिकार का प्रयोग करने जा रहे हैं। अगली सीट की ओर बढ़ेंगे, अगली सीट की बात कर लेते हैं। अगली सीट जहां की हम बात कर रहे हैं वो है बुलंदशहर सीट। पैंतीस पॉइंट तीन पाँच परसेंट यहाँ पर मतदान हुआ है, पैंतीस प्रतिशत के लगभग यहाँ पर मतदान हुआ है और रिपोर्टर्स का कहना है कि अभी भी लोग जो है यहाँ पर जा रहे हैं, मतदान कर रहे हैं। ये आंकड़ा थोड़ी देर बाद बदल सकता है। अगली सीट की बात कर लेते हैं जो कि उत्तर प्रदेश से ही है, काफी महत्वपूर्ण सीट गौतम बुद्ध नगर सीट। यहाँ पर भी छत्तीस पॉइंट ज़ीरो पाँच परसेंट मतदान हुआ है, यानी छत्तीस दशमलव शून्य पांच प्रतिशत का मतदान यहाँ पर हुआ है। अगली सीट की ओर बढ़ेंगे, अगली सीट की बात कर लेते हैं। अगली सीट है गाजियाबाद सीट, काफी ज्यादा हॉट सीट, लेकिन यहाँ पर अगर हम दूसरी सीटों से कंपैरिजन करें तो मतदान प्रतिशत कम नजर आ रहा है। तैंतीस पॉइंट नौ नौ परसेंट यहाँ पर अभी मतदान हुआ है, यानी तैंतीस दशमलव नौ नौ प्रतिशत मतदान गाजियाबाद की सीट पर हुआ है। अगली सीट की बात कर लेते हैं। अगली सीट भी उत्तर प्रदेश से ही, जो कि काफी ज्यादा यहाँ पर दिलचस्प मुकाबला है, मथुरा सीट। यहाँ पर माना जा रहा था कि अच्छी खासी संख्या में मतदान होगा एक बजे तक, लेकिन अगेन अगर हम दूसरी सीटों से कंपेयर करें तो यहाँ पर लोगों में उत्साह कम नजर आ रहा है। बत्तीस दशमलव सात शून्य प्रतिशत ही यहाँ पर फिलहाल जो है एक बजे तक मतदान हुआ है। उम्मीद यह है कि छह बजे तक लोग जो है बड़ी संख्या में पहुंचेंगे और इस मतदान प्रतिशत में हमें बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। अगली सीट मेरठ सीट। जितना उत्साह यहाँ पर हमने देखा था प्रचार प्रसार के दौरान मेरठ में जनता का, उतना ही उत्साह यहाँ पर मतदान में भी देखा जा रहा है। आप देख सकती है अड़तीस पॉइंट तीन तीन परसेंट अभी यहाँ पर फिलहाल जो है एक बजे तक मतदान हुआ है, आगे भी ये संख्या बढ़ेगी। अगली सीट की बात कर लेते हैं, उत्तर प्रदेश से ही अगली सीट है जी।
जो आंकड़ा आया है वो चालीस फीसदी अमरोहा सबसे ज्यादा वोट परसेंट अभी तक अमरोहा से सामने आया है। और ओवरऑल उत्तर प्रदेश की जो जानकारी मेरे सहयोगी दे रही थी, पैंतीस फीसदी तक ये मतदान अब तक जा चुका है। और हमारी नजर लगातार बनी हुई है अलग अलग सीटों पर, उत्तर प्रदेश की भी और अन्य राज्यों पर भी चुनाव हो रहे हैं। देखिए छत्तीसगढ़ की तीन सीटों पर, एमपी की छह सीटों पर, उत्तर प्रदेश की आठ सीटों पर लगातार हम यहाँ पर भी जानकारी दे रहे हैं। और इसी के साथ आपको ये भी बताने की कोशिश कर रहे हैं कि कहाँ वोटर्स जो पहुंच रहे हैं उनका आ, मिजाज क्या है। खासतौर पर जब मुद्दों की बात आए तो मुद्दे कौन से जिन पर जनता ने अपना मूड बना लिया है कि वो वोट कास्ट करेंगे। चलिए हमारे साथ जो मेहमान जुड़े हुए हैं नीरज मायरे जी, वरिष्ठ पत्रकार हैं, आपका बहुत स्वागत करती हूँ नीरज जी। आज मतदान हो रहा है आठ सीटों पर और इन आठ सीटों के बारे में हम दो हज़ार उन्नीस का आंकड़ा देखें तो सात सीटें बीजेपी ने जीती थी, जिसमें से एक बीएसपी ने जीती थी। लेकिन अब चुनावी मैदान में सपा कांग्रेस गठबंधन के साथ उतरे हैं, बीएसपी एकला चलो की रणनीति के साथ है और बीजेपी भी मजबूती के साथ अपनी उम्मीदवारी उनके प्रत्याशी दर्ज करा रहे हैं। लेकिन तमाम जगहों पर समीकरण भी अलग अलग दिख रहे हैं, कहीं बीएसपी खेल बिगाड़ रही है तो कहीं बीएसपी हो चाहे कांग्रेस चाहे सपा, कास्ट फैक्टर के साथ उन्होंने उम्मीदवार नहीं उतारे हैं। खासतौर पर मैं मेरठ की बात करूं तो यहां पर बीजेपी के लिए चुनौतियां दिख रही थी, राजेंद्र अग्रवाल पहले थे लेकिन अब उम्मीदवार उन्होंने बदल दिया है। क्या मान रहे हैं आप ये फेस, ये चरण जिसमें मुद्दे परिवर्तन आ गया, मुद्दों में मुद्दे बदल चुके हैं और वो बयार आपको देखने को वोट पर प्रतिशत में अभी तक भी नहीं मिल रही है जो हमने पिछले दो हज़ार उन्नीस में देखी थी। फर्स्ट फेज में भी उतना ज्यादा उत्साह नहीं दिखा। आपको क्या लगता है वोटर्स क्या सोच रहे हैं, क्यों आखिर वोटर घर से इतने उत्साह के साथ बाहर नहीं निकल रहा है? नीरज साहब।
देखिए पारुल जी, एक चीज बता दें कि फर्स्ट फेज के चुनाव के बाद जो भारतीय जनता पार्टी से चूक हुई, मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी उसमें सुधार लाने की कोशिश की और उन्होंने बहुत छोटे छोटे मुद्दों की बात, मतलब जिनको एक हमारे यहाँ धार्मिक उसके तहत देखा जाता है कि मंगलसूत्र तक को वो चुनाव मैदान में ले आए। इसी बीच जो है तमाम और छोटे बड़े मुद्दे थे जिनको पिछली चुनाव में पहले चरण में भारतीय जनता पार्टी नहीं उठा पाई थी, इस बार लाई। मेरठ सीट निश्चित रूप से जैसा कि चर्चा का विषय बनी हुई है कि अरुण गोविल साहब वहां स्थानीय मुद्दों की बात नहीं कर रहे, वो कह रहे हैं चुनाव जीत जाएं उसके बाद हम मुद्दे पे बात कर लेंगे, तो निश्चित रूप से वो सीट फंसती दिख रही है, क्योंकि तीन बार से लगातार सांसद राजेंद्र अग्रवाल जी का टिकट वहां काटकर भारतीय जनता पार्टी मुझको लगता है कि अब पछतावा कर रही है। इससे पहले कोई बात कहूं, मैं एक बड़ी बात आपको जानकारी दे दूं, अलीगढ़ में एक जगह है लाल गली, ये जो है इसके क्या नाम टप्पल के बिल्कुल नजदीक है और जेवर एयरपोर्ट इसी के पास बन रहा है। यहाँ लालगढ़ी गांव के लोगों ने वोट का बहिष्कार किया है। उन्होंने कहा है कि हमारे यहाँ पानी, मूलभूत समस्या पानी और बिजली की थी, जिसको सरकार दूर नहीं कर पाई, जिस वजह से वो चुनाव बहिष्कार कर रहे हैं। दूसरी मैं बात करूंगा मथुरा, जो हाई प्रोफाइल सीट है, मथुरा में गांव है मुखरानी। मुखरानी गांव को राधा रानी का गांव भी कहा जाता है, ननिहाल कही जाती है। यहाँ के लोगों ने भी चुनाव का बहिष्कार किया है। इनका मुद्दा था कि यहाँ सड़क नहीं बन पाई। ये मथुरा जनपद मुख्यालय से मात्र पच्चीस किलोमीटर की दूरी पे है और गोवर्धन से मात्र पांच सौ मीटर की दूरी पे।
हम्म
तो भारतीय जनता पार्टी जो ये बातें कह रही है, जैसे परसों अभी आगरा में जनसभा की भारत के प्रधानमंत्री जी ने, आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने, उन्होंने कहा कि हम हर बार आगरा आते थे, कुछ न कुछ आपके लिए लाते थे, और इस बार मैं विकसित भारत के लिए आपका आपसे आशीर्वाद मांगने आया हूं।
हम्म हम्म
तो विकसित भारत की तस्वीर आप देख पा रहे हो कि जेवर एयरपोर्ट नोएडा से ज्यादा विकसित कोई उत्तर प्रदेश में शहर नहीं है, उसके बगल में ही आप बिजली और पानी नहीं दे पा रहे हैं। और मथुरा जो आपकी सबसे हाई प्रोफाइल सीट है, वहां पे आप सड़क नहीं बनवा पा रहे हो।
हम्म बिल्कुल। सीधा मुझे केसी जैन साहब के पास जाना होगा।
क्या कहाँ का विकास, किस चीज का विकास की बात कर रहे हैं?
केसी जैन साहब, welcome आपका।
जी पारुल जी।
दूसरा चरण है और दूसरे चरण में आप अभी भी बहुत सारी चीजें हैं, आपका मैनिफेस्टो, आपके तमाम मुद्दे जो बहिष्कार कर चुके हैं वोटर्स, उनको नहीं रिझा पा रहे हैं और या, शायद यही वजह है कि अब तक एक बजे का भी वोट परसेंट पैंतीस से ऊपर नहीं गया है सर।
देखिए पारुल जी, पहली बात तो ये है कि जिस तरीके से ये भीषण गर्मी है, चालीस के ऊपर का पारा है और इसका भी बहुत बड़ा असर है। लेकिन आप देखिएगा कि पूरी उम्मीद है कि शाम तक जो पाँच बजे का टाइम है और जो लोग लाइन में लगे जाते हैं छह बजे तक, जिस प्रकार से सात बजे तक भी वोट पोल होता है, तो बिल्कुल हमें उम्मीद है कि अच्छा वोट परसेंटेज बढ़ेगा शाम तक।
हम्म
दूसरी बात यह है कि आपके लाखों करोड़ों दर्शकों को एक आपके माध्यम से एक संदेश है कि सब लोग घरों से निकले और मतदान में भाग जरूर लें और जिस भी पार्टी को आप पसंद करें, जिस भी कैंडिडेट को आप पसंद करें, जिन भी जो भी मुद्दे हैं उनको लेकर के, बिना वोटिंग के इतना बड़ा पर्व है, तो आपके माध्यम से सबसे एक जो तमाम सारे करोड़ों लोग जो टीवी देख रहे हैं उनसे कहना है कि घर से बाहर निकलिए, वोट डालने जाइए, भले ही देर से जाइए वोट डालने।
हम्म बिल्कुल हमारी भी अपील है, जलपान भी बाद में करें, सबसे पहले वोट करें।